Hello guys, you are watching serialsiyapaa, जहां पे मिलती है शो से जुड़ी अमेजिंग जानकारी। बात करते हैं टीवी serial terimeridoriyaann के आने वाले एपिसोड की, तो आप देखने वाले हैं कि Sahiba गुरुद्वारा आती है शेल्टर के लिए। अंगद सोचता है कि Sahiba और मेरी भगवान बस दुआएं सुन ले और Sahiba सही सलामत हो। अंगद यहाँ Sahiba को कॉल करता है, उसे पता चलता है कि उसने अंगद को नहीं बताया वो कहाँ है और कॉल कट कर देती है। अंगद यहाँ पर कॉल करता है और वो वहाँ से चला जाता है। दिलजीत आता है Sahiba के पास और उससे मिलता है। मनवीर और बाकी के Barar फैमिली क्वेश्चन करती है कीरत से कि आखिर कौन है जिसने Sahiba को भागने में मदद करी Barar मेंशन से। कीरत एडमिट करती है कि उसी ने Sahiba को भागने में मदद करी। Sahiba दिलजीत से कहती है कि आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे बेटे को मुझसे दूर करने की। दिलजीत कहता है कि Sahiba, हमने भी बहुत सारे दिन और बहुत सारी रातें एक साथ बिताई हैं गुरुद्वारे में, इसीलिए ये टाइम है यहाँ पर जब मैं अनाथ था ना तब मुझे यहाँ पर छोड़ दिया गया था। दिलजीत कहता है लेकिन अब मेरे पास बहुत बड़ा घर है। दिलजीत कहता है कि आओ मेरे साथ चलो। मनवीर और जसलीन यहाँ पर कीरत को चिल्लाते हैं कि आखिर तुम फैमिली के डिसीजन के अगेंस्ट कैसे गई और Sahiba को हेल्प क्यों की। Garry वहाँ आता है और कहता है कि अगर उसने कर भी दी मदद तो इसमें गलत क्या है, Sahiba को सबसे पहले हमें यहाँ पर हेल्प करनी चाहिए थी। Sahiba सबसे पहले तो इधर दिलजीत को डांटती है और कहती है कि तुम्हें लगता क्या है मैं तुम्हारे साथ रहूँगी। दिलजीत कहता है कि Sahiba जी एटलीस्ट आपको तो खुश होना चाहिए कि आपने यहाँ पर अंगद को नहीं चूज़ किया और यहाँ पर अंगद पर वो उल्टा सीधा कमेंट करता है। Sahiba दिलजीत से कहती है अपनी बकवास बंद करो, दिलजीत मेरा बेटा कहाँ है। Sahiba दिलजीत से कहती है कि क्या अकीर ने मेरे बारे में पूछा? दिलजीत कहता है कि नहीं, वो तुम्हारे बारे में नहीं पूछेगा क्योंकि मैंने उसे इतना बिजी कर दिया है कि उसके पास तुम्हारे बारे में सोचने के लिए टाइम ही नहीं। Sahiba दिलजीत से कहती है कि मैं जानती हूँ तुम झूठ बोल रहे हो। दिलजीत Sahiba से कहता है कि ठीक है, मैं एक ही कंडीशन पर मानूंगा कि अकीर आपको हेट करता है या नहीं, ये मैं ऐसा करके आपको दिखाऊंगा। Sahiba कहती है दिलजीत से कि मैं इस कंडीशन पर कभी भी अग्री नहीं करूंगी। दिलजीत कमेंट करता है Sahiba पर। Sahiba दिलजीत को रूम में लॉक कर देती है और बाहर खड़ी हो जाती है और यहाँ पर वो दिलजीत के गुस्से से और उसकी बदतमीजी से थोड़ी सी घबरा जाती है। Garry और कीरत रिवील करते हैं Barar फैमिली को कि कैसे उन्होंने स्टेटमेंट दी थी Sahiba इस केस में इन्वॉल्व नहीं है अकीर की किडनैपिंग में। मनवीर और जसलीन यहाँ पर इस बात पर यकीन नहीं कर पाते कि आखिर इन दोनों ने फैमिली के अगेंस्ट ये सब डिसीजन लिया। मनवीर कहती है अंगद से कि क्या तुम अकीर से मिले? अंगद कहता है कि नहीं। दिलजीत ने अचानक से पता नहीं कहाँ से इतने सारे पैसे ले लिए कि उसके पास अब बंगलो भी है, बाउंसर्स भी हैं और गार्ड भी हैं। Garry डिसाइड करता है कि वो दिलजीत को सबक सिखाएगा और अंगद यहाँ पर Garry से कहता है कि तू इससे दूर रहे।
अंगद कहता है कि मैं प्रूफ करके ही रहूँगा कि मैं अकीर का बाप हूँ। Sahiba दिलजीत के घर आती है, अकीर से मिलती है, लेकिन दिलजीत की जो सिक्योरिटी है वो उसे अलाउ नहीं करने देती घर में घुसने की। दिलजीत यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड को कॉल करता है और कहता है, Sahiba को फ़ोन दो। Sahiba दिलजीत से कहती है, अपने सिक्योरिटी गार्ड से कहो कि मुझे अंदर जाने दे। दिलजीत Sahiba से कहता है कि अगर तुम मेरी शर्त मानोगी तो ही मैं यहाँ पर तुम्हें जाने के लिए कहूँगा। Sahiba मना कर देती है और दिलजीत Sahiba को फटकार देता है। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में। अब देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग कि आखिर Sahiba अकीर से मिलने में कामयाब हो भी पाएगी या नहीं। वेल फिलहाल तो ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।